कंगना रनाओत का शो लॉक अप लगातार खबरों में बना हुआ है शो में आगे बढ़ने के लिए सदस्य कई तरह के हतकंडे अपनाने के लिए तैयार हैं शो में अपने आपको आगे ले जाने के लिए सदस्यों को अपने जिन्दगी के राज को खुले आम बताना होता है शो के सभी कंटेस्टेंट्स फिनाले में जाने के लिए काफी एक्साइटेड हैं कंटेस्टेंट्स एक दूसरे को कड़ी टककर देने के लिए प्यायार है वहीं दर्शक कैदियों के हर कदम पर अपनी पैनी नजर बनाए हुए है और फिनाले वीक से पहले अपने फेवरिट कंटेस्टेंट को जम कर वोट भी कर रही है आगे का वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारा चनल अनन बॉल वोड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर ले इसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूले ताकि जब भी कोई नया वीडियो आई तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले आपको बताते चने के शो में शिवम वर्मा और मुनवर फारू की फाइनलिस्ट की तौर पर उभर कर सामने आ हैं वही प्रिंस नरूला की एंट्री ने शो को और भी टफ बना दिया है क्योंकि आक्टर ने आज तक कई सारे शो की ट्रॉफिय अपने नाम की है इसके साथ ही प्रिंस नरूला लॉक अप के तीसरे फाइनलिस्ट बने हैं आक्टर दशकों के बीच लगातार चाय हुए है उन्होंने पायल रोतगी को पीछे करके फिनाले की रेस में अपना नाम दर्ज कर लिया है वही शो में प्रिंस और पायल के बीच जम कर घमासान देखने को भी मिल रहा है बता दें दोनों ने एक दूसरे की पुरानी बाते तक शो के दौरान कह डाली दरसल अक्टर ने पायल के बॉइफरिंड संग्राम का नाम लिया था जिसके बाद पायल ने उसे कहा था तू किसके सपोर्ट से आया है नोरा फतेही के सपोर्ट से अब बोल इस पर रियाक करते हुए प्रिंस ने कहा था तेरे तो एक्स गिन भी नहीं सकता मैं दोनों की ये लड़ाई सोशल मीडिया पर अब खूब सुर्खियां बटो रही है फिलाल के लिए इतना ही आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और आप कौनसे टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले